तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल की एक और कमाल की वीडियो के अंदर, जहां पर आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस साल यानी कि साल 2024 में आने वाले टॉप 15 मोस्ट सबसे एंटिसिपेटेड प्रोजेक्ट्स के बारे में, जिनमें शामिल होंगे मार्वल के प्रोजेक्ट्स, डीसी के प्रोजेक्ट्स और इनके अलावा भी कुछ और कमाल के प्रोजेक्ट्स। सो ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसीलिए आप सभी इसे पूरा एंड तक जरूर देखें। और अगर आप में से कोई ऐसा है जो कि हमारे चैनल को पहली बार वॉच आउट कर रहा है तो आप प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए और सब्सक्राइब बटन के बगल के बेल आइकन को भी ऑल पर सेट कर लीजिए, ताकि जैसे ही हमारे चैनल की कोई भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड होती है वैसे ही आप उसे सबसे पहले देख सकें। इसके साथ ही मैं आप सबको बता दूं कि अब से कुछ ही दिन बाद 9 तारीख को ही एको सीरीज इंडिया में रिलीज हो रही है, जहां पर एक ही दिन में इसके सारे एपिसोड्स को रिलीज कर दिया जाएगा। और इसीलिए हमने भी ये प्लान किया है कि हम उस एको सीरीज की पूरी स्टोरी को आप सबके लिए एक्सप्लेन करेंगे। तो अगर आपको वो वीडियो चाहिए तो कमेंट्स करके बता सकते हैं, यानी कि वीडियो के लिए आप कमेंट्स के अंदर एको जरूर लिखिए। और हाँ, अगर ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक भी जरूर करिए। तो आइए अब हम बिना किसी देरी के आज की इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नंबर 15, एको। तो इस साल जो Superhero Projects सबसे पहले आने वाला है वो है एको की टीवी सीरीज, जो कि मार्वल स्टूडियोज की तरफ से इस साल उनकी पहली सीरीज होगी। अगर इसके रिलीज डेट की बात करें तो वैसे तो इसकी रिलीज डेट 9 जनवरी की है, बट हो सकता है कि ये सीरीज इंडिया के दिन 10 तारीख को आए, यानी कि अगले दिन। सीरीज के अगर एपिसोड्स की बात की जाए तो पहले कहा जा रहा था कि इस सीरीज में 9 एपिसोड्स हो सकते हैं, बट अब ये रिपोर्ट सामने आई है कि इस सीरीज में सिर्फ और सिर्फ 5 एपिसोड्स होंगे और इसका हर एक एपिसोड लगभग 50 मिनट का होगा। और सबसे खास बात तो ये है कि ये एको सीरीज पूरी तरह से आर रेटेड होने वाली है। सो मेरे हिसाब से इस साल ये मार्वल को अच्छी शुरुआत दे सकती है। नंबर 14, मैडम वेब। तो जिस मैडम वेब मूवी के ऊपर सोनी सालों से काम कर रहा था, आखिरकार इस साल उसकी मूवी रिलीज होने वाली है। ये मूवी इस साल फरवरी के महीने में 16 तारीख को रिलीज हो जाएगी, यानी कि वैलेंटाइंस डे के ठीक 2 दिन बाद। इसके साथ ही खास बात यह भी है कि इस मैडम वेब मूवी के अंदर हमें न सिर्फ कई सारे स्पाइडरमैन के कैरेक्टर्स दिखाए जाएंगे, बल्कि इसके साथ ही ये मूवी स्पाइडर वर्स को भी एक्सप्लोर कर सकती है। और अगर ऐसा होता है तो फिर तो ये बहुत बड़ी बात होगी। हालांकि अगर आप सभी स्पाइडर वर्स के बारे में जानना चाहते हैं तो मैंने अपने चैनल के ऊपर स्पाइडर वर्स कॉमिक सीरीज को एक्सप्लेन कर रखा है और उन सारी वीडियोस को लाइन बाय लाइन अपने चैनल पर अपलोड भी कर रखा है। सो जो भी लोग इंटरेस्टेड है वो चैनल में जाकर उन्हें देख सकते हैं, या फिर उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो आइए फिर आगे बढ़ते हैं। नंबर 13, मार्वल ज़ॉम्बीज। तो मार्वल के ज़ॉम्बी कैरेक्टर सबको पसंद है, स्पेशली जब से Marvel what if season 1 के अंदर मार्वल ज़ॉम्बीज का एक एपिसोड दिखाया गया था, तभी से ही सबकी ये डिमांड थी कि मार्वल ज़ॉम्बीज के ऊपर एक प्रॉपर सीरीज आनी चाहिए। सो इसीलिए हुआ ये कि मार्वल ने हमारी बात सुन ली और मार्वल ज़ॉम्बीज के ऊपर एक प्रॉपर सीरीज बना डाली, जिसे वो इसी साल रिलीज भी करने वाले हैं। अब वैसे उसकी रिलीज डेट तो कंफर्म नहीं है, लेकिन इस बात की श्योरिटी है कि मार्वल ज़ॉम्बीज रिलीज इसी साल होगी। नंबर 12, डेडपूल 3। तो इस पूरे साल के अंदर मार्वल की सिर्फ एक ही मूवी आ रही है और वो है ये डेडपूल 3। और इसीलिए मार्वल ने अपनी सारी कोशिश झोंक दी है इस मूवी को बेहतर बनाने के लिए। साथ ही साथ ये डेडपूल फ्रेंचाइजी की तीसरी मूवी है जिसमें हमें डेडपूल के साथ साथ वुल्वरीन भी देखने को मिलेगा और यही मूवी डेडपूल और वुल्वरीन को एमसीयू के अंदर कनेक्ट भी करेगी। सो इसीलिए एमसीयू के अकॉर्डिंग इस मूवी की इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है। और अगर बात करें इसके रिलीज डेट की, तो ये मूवी इसी साल जुलाई महीने के अंदर 26 को रिलीज होगी, यानी कि जुलाई मंथ के आखिरी में। नंबर इलेवन क्रीचर कमांडोज। तो पुराने डीसीयू के स्क्रैप होने के बाद नए डीसीयू जिसे जेम्स गन चला रहे हैं, उसका ये पहला प्रोजेक्ट होगा, जिसका नाम होगा क्रीचर कमांडोज। और वैसे तो इसकी भी रिलीज डेट अभी फाइनल नहीं है, बट इस बात की श्योरिटी खुद जेम्स गन ने दी है कि क्रीचर कमांडोज इसी साल यानी कि साल 2024 में आएगी। Number ten the boys season four. तो जितना लोग मार्वल और डीसी के लिए एक्साइटेड नहीं होते, उससे ज्यादा लोग द बॉयज के लिए एक्साइटेड होते हैं। और आखिर ऐसा हो भी क्यों ना, द बॉयज के अंदर उन्हें वो सब कुछ मिलता है जो कि आज की तारीख में सुपर हीरो फैंस चाहते हैं। साथ ही साथ द बॉयज के पिछले तीनों सीजन भी बहुत बड़े हिट साबित हुए थे और जो इसकी स्पिन ऑफ सीरीज जेनवी आई थी उसे भी लोगों ने बहुत पसंद किया है। और उसके खत्म होने के बाद सही सीजन फोर के लिए लोग और भी ज्यादा एक्साइटेड हो चुके हैं। और इसके साथ ही इस बात की भी श्योरिटी दे दी गई है कि द बॉयज का सीजन फोर इसी साल यानी कि साल 2024 में ही आएगा। और मेरे अकॉर्डिंग ये सीरीज जून जुलाई के बाद कभी भी आ सकती है। Number nine Agatha Darkhold Diaries. तो Agatha Darkhold Diaries based होने वाली है अगाथा के ऊपर, जो कि हमें लास्ट टाइम दिखी थी वांडा विजन की टीवी सीरीज के अंदर। और वैसे इसकी सीरीज की स्टोरी वांडा विजन की सीरीज की स्टोरी के आगे को कवर करेगी, मतलब कि वांडा विजन की सीरीज के बाद इसका क्या क्या हुआ ये सारी बातें हमें इसकी सीरीज में पता लगेंगी। और हमें ये भी जानने को मिलेगा कि आखिरकार अगाथा इतनी ज्यादा पावरफुल कैसे बनी। Number eight Kraven the Hunter. तो अगर Spiderman beyond the Spider Verse को छोड़ दे तो फिर यह सोनी की तरफ से दूसरी मूवी होगी जो कि इसी साल रिलीज होने वाली है। इस मूवी को रिलीज करने का फैसला बहुत पहले ही ले लिया गया था, लेकिन स्ट्राइक्स की वजह से इसे डिले कर दिया गया और फिर मूवी के अंदर कई सारे रिशूट्स भी किए गए। बट अब फाइनली इस बात को फाइनल कर दिया गया है कि ये मूवी यानी कि क्रेवन द हंटर इस साल को 30 अगस्त को रिलीज होगी। और ये मूवी भी इसीलिए खास है क्योंकि ये भी पूरी तरह से आर रेटेड होने वाली है। सो इसीलिए मूवी में एक्शन और मजा दोनों होने वाला है। Number seven Superman and Lois season four. तो अगर किसी डीसी फैन को कुछ हटके कंटेंट देखना है तो उसके लिए सुपरमैन एंड लुइस सीरीज बहुत ही परफेक्ट है, क्योंकि इस सीरीज के अंदर लगभग सब कुछ है। इसके साथ ही जितना हमें सुपरमैन के बारे में मूवीज में नहीं दिखाया गया उससे बहुत ज्यादा हमें इसकी सीरीज में दिखाया गया है। और शायद इसीलिए इसके सीजन वन, सीजन टू और सीजन थ्री तीनों को ही फैंस ने काफी पसंद किया है। बट अब इस बात को भी अनाउंस कर दिया गया है कि इसका सीजन फोर भी इसी साल को आ सकता है। बट अगर कुछ अनाउंस नहीं हुआ है तो वो है इसके रिलीज डेट्स, और इसीलिए ये इस साल कब आएगा इसके बारे में अभी कोई कंफर्मेशन नहीं है। नंबर सिक्स जोकर टू। तो जोकर मूवी से तबाही मचाने के बाद जोकिन फिनिक्स इसके सीक्वल पर काम कर रहे हैं, जिसे बेसिकली जोकर टू कहा जा रहा है। बट इस मूवी का पूरा नाम है जोकर फोलिए डा। जी हाँ, इसकी स्पेलिंग अलग है लेकिन प्रोनाउंसिएशन यही है। ये मूवी बेसिकली डीसी के एल्सवर्ल्ड में टेक प्लेस करेगी। और अगर इसके रिलीज डेट की बात करें तो ये मूवी इसी साल चार अक्टूबर को आने वाली है। Number five Invincible season two part two. तो इनविंसिबल का सीजन वन साल 2021 में आया था और फिर उसके बाद से सीजन टू को आने में पूरे दो साल लग गए, लेकिन मेकर्स ने सीजन टू को भी दो पार्ट्स में स्प्लिट कर दिया और इसीलिए साल 2023 में इस सीजन के सिर्फ चार एपिसोड्स आए थे और बाकी बचे हुए चार एपिसोड्स रिलीज होंगे इस साल यानी कि साल 2024 में। वैसे आप सभी मेरे चैनल से जुड़े रहना क्योंकि मैं अपने चैनल के ऊपर इनविंसिबल सीजन टू को भी जरूर कवर करूंगा। Number four your friendly neighbourhood Spiderman. तो स्पाइडरमैन की कहानी तो हर कोई जानता है। एक छोटा सा टीनेजर बॉय जो कि बचपन में ही अपने पेरेंट्स को खो देता है, थोड़ा बड़ा होने पर अपने अंकल को खो देता है, स्कूल में सब तरफ बुली होता है और पैसों की प्रॉब्लम से हमेशा परेशान रहता है। लेकिन स्पाइडरमैन की इसी ओरिजिन को हमने एमसीयू में नहीं देखा, जिस वजह से काफी टाइम से लोग ये डिमांड कर रहे थे कि एमसीयू को भी स्पाइडरमैन की ओरिजिन को दिखाना चाहिए। सो दैट्स वाई मार्वल ने डिसाइड किया कि वो एक प्रॉपर एनिमेटेड सीरीज के अंदर इसे भी कवर करेंगे और इसीलिए एनिमेटेड सीरीज इसी साल को रिलीज होने वाली है। नंबर थ्री एक्समैन 97।
तो जिस तरह से योर फ्रेंडली नेबरहुड स्पाइडरमैन इस साल आने वाली मार्वल की एक एनिमेटेड सीरीज है, ठीक उसी तरह से मार्वल की दूसरी एनिमेटेड सीरीज होगी एक्समैन 97 और इस सीरीज को बेसिकली इस साल के एंड तक ही रिलीज किया जाएगा। वैसे बहुत सारी रिपोर्ट्स ये भी आ रही है कि ये सीरीज डायरेक्टली एमसीयू के मेन टाइमलाइन से कनेक्ट हो सकती है, जिसका मतलब इस सीरीज के कैरेक्टर्स आगे चलकर एमसीयू के अंदर अपीयर हो सकते हैं। Number two, Justice League Crisis on Infinite Earth. So इस मूवी के लिए आपको ज्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि ये मूवी इसी महीने जनवरी को ही 24 तारीख को रिलीज होने वाली है। ये मूवी बेसिकली डीसी की तरफ से आने वाली एक एनिमेटेड मूवी होगी, जो कि बेसिकली मूवी का पार्ट वन होगा, क्योंकि एक ही मूवी के अंदर इसकी स्टोरी एंड नहीं होगी और आगे आने वाले पार्ट्स के अंदर इसकी स्टोरी को पूरा किया जाएगा। और अगर बात करें इस मूवी की, तो इस मूवी के अंदर बेसिकली डीसी के एनिमेटेड यूनिवर्सेस का क्रॉसओवर होगा। सो इसीलिए जो भी डीसी के फैंस हैं उनके लिए मूवी बहुत स्पेशल होने वाली है। नंबर वन, वेनम थ्री। तो डेडपुल थ्री के अलावा अगर कोई ऐसी मूवी है जो कि इस साल सबसे ज्यादा हाइप में रहने वाली है तो वो और कोई नहीं बल्कि वेनम थ्री होगी। और ये मूवी रिलीज होगी इसी साल को आठ नवंबर को। हालांकि अगर इसकी स्टोरी की बात की जाए तो इस मूवी के लिए ये कहा जा रहा है कि इस मूवी में कार्नेज की वापसी हो सकती है और उससे बढ़कर हमें और भी कई सारे सिम्बियोट्स दिख सकते हैं। और इसीलिए अगर ऐसा कुछ होता है तो सही में ये मूवी बहुत ही ग्रैंड होने वाली है। वैसे आप मुझे बताइए कि आप इस मूवी के लिए कितना एक्साइटेड हैं। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी के अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करना चाहते हैं तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और आप सभी इसी तरह से हंसते और मुस्कुराते रहें। मैं मिलता हूं आपसे ऐसे किसी और बेहतरीन वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।